हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं golden era education YouTube channel और आज के इस वीडियो में rashtramandal khel बोले तो कॉमनवेल्थ दो हज़ार अठारह से संबंधित काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो लास्ट तक वीडियो देखते रहिएगा, काफ़ी महत्वपूर्ण ये होने वाले हैं आगामी हर परीक्षाओं के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, स्टार्ट करने से पहले कुछ बेसिक चीज़ें मैं बता देता हूँ आपको इस गेम के बारे में। बात करते हैं तो ये कॉमनवेल्थ गेम इसको बोला जाता है और इसको हिंदी में बोला जाता है rashtramandal khel. अगर इसकी बात करते हैं तो ये इक्कीसवें rashtramandal khel थे जो अभी संपन्न हुए हैं, जो चार अप्रैल से शुरू हुए थे और अभी रिसेंटली पंद्रह अप्रैल को जो है इसका समापन हुआ है। अगर बात करते हैं कुछ और तो यहाँ पे इसमें जो है टोटल टोटल जो टीम थी जो शामिल जिन्होंने हिस्सा लिया है, total team number of team था इकहत्तर टीमों ने इसमें पार्टिसिपेट किया है। तो चलिए अब शुरू करते हैं। इसका यहाँ पे पहला क्विज है कि rashtramandal khel दो हज़ार अठारह कहाँ संपन्न हुए। तो ये संपन्न हुए हैं दोस्तों गोल्ड कोस्ट ऑस्ट्रेलिया में। देखिए यहाँ पे कैसा भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अगर यहाँ पे स्टेडियम का नाम पूछा गया है तो स्टेडियम का नाम है करारा स्टेडियम। करारा स्टेडियम जो है ऑस्ट्रेलिया में गोल्ड कोस्ट में, वहीं पे जो है ये गेम जो है संपन्न हुए हैं। इसको अब की बार गोल्ड कोस्ट दो हज़ार अठारह के नाम से भी जाना गया है इस गेम को, और इंग्लिश में इसे बोलते हैं कॉमनवेल्थ गेम, और अगर हिंदी की बात करते हैं तो rashtramandal khel इसको बोला जाता है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए कि rashtramandal khel दो हज़ार अठारह में भारत ने कुल कितने पदक जीते। देखिए भारत ने यहाँ पे अब अब की बार काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया है इस गेम में। पिछले गेम्स की बजाय अब की बार काफ़ी अच्छा प्रदर्शन इन्होंने किया है। तो टोटल जो गोल्ड जीते हैं, टोटल जो यहाँ पे पदक जीते हैं इंडिया ने, वो जीते हैं छियासठ पदक तक इसमें इंडिया ने जीते हैं। जिसमें हम बात करेंगे रजत, कांस्य और जो स्वर्ण पदक है, गोल्ड पदक, उनकी भी हम बात इसमें करेंगे। देखिए नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं rashtramandal khel दो हज़ार अठारह में भारत ने कुल कितने स्वर्ण पदक जीते। तो इंडिया ने जो टोटल स्वर्ण पदक यानी कि गोल्ड मेडल जो जीते हैं इंडिया ने इसके अंदर, इस गेम के अंदर, वो कितने हैं। तो टोटल छब्बीस पदक जो है इसने इंडिया ने इसमें जीते हैं दोस्तों। ठीक है, अगर बात करते हैं कुछ और फैक्ट की तो देखिए अगर यहाँ पे स्वर्ण पदक अगर गोल्ड मेडल की बात करते हैं तो टोटल छब्बीस मेडल इंडिया ने जीते हैं और उसके अंदर रजत बीस पदक हैं और कांस्य पदक कितने हैं, बीस हैं। यानी कि टोटल भारत ने छब्बीस छियासठ पदक जीते हैं, जिसमें छब्बीस स्वर्ण पदक है, बीस रजत पदक है और बीस कांस्य पदक है। ऐसे मिला के टोटल जो है छियासठ मेडल जो है इंडिया ने इस गेम में जीते हैं। अगर बात करते हैं यहाँ पे rashtramandal khel पदक तालिका में भारत का कौन सा स्थान रहा, तो जो कौन सी पोजीशन पे जो है इंडिया अब की बार रहा है, इसमें जो टेबल है इसकी उसमें तो इंडिया का जो स्थान मिला है दोस्तों वो मिला है तीसरा। तीसरे नंबर पे इंडिया इसमें रही है दोस्तों। अगर बात करते हैं टॉप की और बिल्कुल बॉटम की, तो ये आपको देख रहे हैं ये पदक तालिका है, इसमें इस ये जो है टॉप पे है ऑस्ट्रेलिया सबसे टॉप पे रहा है इसके अंदर, जिसने टोटल एक सौ अट्ठानवे बोले तो एक सौ अट्ठानवे पदक इसमें जीते हैं। सेकंड नंबर पे रहा है इसमें इंग्लैंड, जिसने एक सौ छत्तीस मेडल इसमें जीते हैं। और थर्ड पोजीशन मिली है इंडिया को, जिसने छियासठ मेडल्स इसमें अचीव किए हैं। आफ्टर then यहाँ पे कनाडा है, बयासी मेडल यहाँ पे लेके कनाडा फोर्थ पोजीशन पे यहाँ पे बना है इसके अंदर। उस आफ्टर then यहाँ पे न्यूजीलैंड है, छियालीस पदक इसने जीते हैं। और then दक्षिणी अफ्रीका ने सैंतीस जीते हैं, वेल्स ने जीते हैं यहाँ पे छत्तीस, और जो बिल्कुल कम पदक इसमें जीते हैं वो जीते हैं स्कॉटलैंड ने, जिसने कि चवालीस पदक इसमें जीते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट यहाँ पे देखिए भारत सबसे ज़्यादा पदक किस खेल में जीते। जो भारत ने सबसे ज़्यादा पदक जीते हैं इस कॉमनवेल्थ गेम में, वो कौन से खेल के लिए जीते हैं? तो ये जीते हैं दोस्तों निशानेबाजी के लिए। निशानेबाजी में भारत ने टोटल सोलह पदक इसमें जीते हैं। अगर बात करते हैं कुछ एक्स्ट्रा, तो यहाँ पे कुश्ती में जीते हैं ट्वेल्व पदक, और जो भारोत्तोलन है उसके अंदर जीते हैं टोटल नाइन मेडल यहाँ पे जीते हैं। मुक्केबाजी में जीते हैं इंडिया ने नाइन मेडल, और टेबल टेनिस में जीते हैं एट पदक, और बैडमिंटन में यहाँ पे जीते हैं छः पदक, एथलेटिक्स में जीते हैं तीन पदक, और पैरा स्पोर्ट्स में जीता है एक पदक। इस प्रकार ये जो है यहाँ पे जो मेडल है वो इंडिया ने जीते हैं। तो सबसे ज़्यादा जीते हैं निशानेबाजी में। निशाना जो निशानेबाजी है इसमें टोटल सोलह पदक इन्होंने जीते हैं इंडिया ने। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए भारत में कुल कितने खेलों ने हिस्सा लिया। देखिए भारत ने जो इसमें कॉमनवेल्थ में कुल टोटल कितने गेम्स में जो है पार्टिसिपेट किया है, तो दो ऑप्शन ऊपर है, दो नीचे थोड़ा सा ये ठीक है, पेज का इश्यू है यहाँ पे। तो आपका जो राइट आंसर होगा इसका वो हो जाएगा सोलह। भारत ने टोटल इसमें सोलह जो गेम्स है उसमें पार्टिसिपेट किया था इस गेम में टोटल, ठीक है, सोलह गेम्स में जो है हिस्सा लिया है इंडिया ने। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए rashtramandal khel दो हज़ार अठारह में भारत की तरफ से कुल कितने खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया है। तो इस गेम में भारत की तरफ से जो टोटल खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया है उनकी संख्या है दो सौ आठ, ठीक है, दो सौ आठ टोटल जो है खिलाड़ी इस गेम्स में भारत की तरफ से पार्टिसिपेट किया है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए rashtramandal khel दो हज़ार अठारह में भारत की तरफ से कितनी महिलाएं खिलाड़ी शामिल हुई है। अगर बात करते हैं टोटल महिला खिलाड़ी जो इस बार इस गेम्स में शामिल हुई है तो उनकी जो संख्या है वो है एक सौ तीन। एक सौ तीन महिला खिलाड़ी जो है इस गेम में भारत की तरफ से पार्टिसिपेट किया था एक सौ तीस महिलाओं ने। अगर पुरुष की बात करते हैं तो टोटल पुरुष जो इसमें पार्टिसिपेट कितने हुए थे, तो टोटल पुरुष जो इसमें भाग लिए हैं वो लिए हैं एक सौ तेरह, सॉरी एक सौ पंद्रह, सॉरी एक सौ पंद्रह, ठीक है, एक सौ पंद्रह जो पुरुष खिलाड़ी है उन्होंने इस गेम में जो है हिस्सा लिया था।
नेक्स्ट यहाँ पे देखिए, भारत की तरफ से एथलेटिक्स में स्वर्ण पदक किसने जीता? तो एथलेटिक्स की अगर बात करते हैं यहाँ पे, तो जो स्वर्ण पदक जीता है वो जीता है नीरज चोपड़ा ने। नीरज चोपड़ा ने इसमें पदक जीता है, जो कि गोल्ड मेडल जीता है। एक यहाँ पे देखिए, बैडमिंटन में किसने स्वर्ण पदक जीता है? तो बैडमिंटन की अगर बात करते हैं तो जो पदक जीता है वो जीता है साइना नेहवाल ने, और साइना नेहवाल ने ये पदक जीता है। और अगर बात करें तो पीवी सिंधु को पीवी सिंधु को हराकर जो है ये मेडल इन्होंने जीता है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए, निम्न में से राष्ट्रमंडल दो हज़ार अठारह में मुक्केबाजी में स्वर्ण पदक किसने जीते हैं? तो देखिए, अगर बात करते हैं मुक्केबाजी की, तो मुक्केबाजी में इन खिलाड़ियों में से जो है किसने जो है स्वर्ण पदक जीते हैं। टोटल तीन प्लेयर्स के नाम है हर ऑप्शन में, दो ऑप्शन नीचे हैं। तो इसका जो राइट आंसर होगा यहाँ पे वो होगा ए वाला। देखिए, मुक्केबाजी में जो पदक जीते हैं वो सौरव गोलंग जो गौरव सोलंकी है इसने जीता है, विकास कृष्ण ने जीता जीता है और मैरी कॉम ने जीता है, और साथ ही कुछ और खिलाड़ी हैं जिनका नाम हम नीचे डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे अगर बात करते हैं तो जो मुक्केबाजी में स्वर्ण पदक यानी कि गोल्ड मेडल जीते हैं गौरव सोलंकी, विकास कृष्ण और मैरी कॉम ने। अगर बात करते हैं यहाँ पे देखिए भारत की तरफ से, यानी कि भारत की तरफ से निशानेबाजी में स्वर्ण पदक जीतने वाले खिलाड़ी कौन है। अगर निशानेबाजी की हम बात करते हैं तो इंडिया की तरफ से जो पदक जीता है वो किस किस खिलाड़ी ने जो है जीता है। तो आपका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा जीतू रॉय, मनीष बनवाल और संजीव कपूर। इन्होंने जो है ये पदक जीते हैं किसमें, निशानेबाजी में। साथ ही और कुछ खिलाड़ी है जिनका नाम हम यहाँ पे देख लेते हैं, इसमें शामिल है निशानेबाजी में जीतू रॉय, अनीस बेनीवाल, संजीव राजपूत, मनु भाकर, हीना सिद्धू, तेजस्विनी सावंत, श्रेयसी सिंह। इन्होंने जो है इसमें गोल्ड मेडल जीते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए, भारत की तरफ से किसने टेबल टेनिस में स्वर्ण पदक जीता है। जो गोल्ड मेडल जीता है टेबल टेनिस में वो किसने जीता है, तो ये जीता है दोस्तों, राइट आंसर होगा आपका मनिका बन्ना। मनिका बन्ना ने जो है टेबल टेनिस में गोल्ड मेडल इसमें जीता है। नेक्स्ट यहाँ पे अगर बात करते हैं भारोत्तोलन में भारत की तरफ से स्वर्ण पदक किसने जीता। अगर भारोत्तोलन की बात करते हैं तो भारत की तरफ से जो गोल्ड मेडल जीता है वो जीता है दोस्तों पूनम यादव ने। पूनम यादव को जो है ये मेडल मिला है। अगर भारोत्तोलन में और खिलाड़ी इसके साथ जो जिन्होंने ये मेडल जीता है उसमें शामिल है सतीश कुमार, वेंकट राहुल, मीराबाई चानू, संजीता चानू, पूनम यादव। इन सभी ने जो है किसमें, भारोत्तोलन में जो है ये पदक स्वर्ण पदक जो है जीता है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए, भारत की तरफ से कुश्ती में स्वर्ण पदक किसने जीता है? अगर कुश्ती की हम बात करते हैं तो जो यहाँ पे गोल्ड मेडल जीता है वो भी जीता है राहुल आवारे को। राहुल आवारे ने जो है ये कुश्ती में गोल्ड मेडल जीता है दोस्तों। अगर और इसके साथ जो बात करते हैं और शामिल है जो खिलाड़ी जिन्होंने कुश्ती के अंदर गोल्ड मेडल जीता, तो उसमें जो सुमित मलिक है ये शामिल है, राहुल आवारे शामिल है, बजरंग पूनिया शामिल है, सुशील कुमार शामिल है, विनोद फोगाट शामिल है। ये सारे खिलाड़ियों ने भी जो है कुश्ती के अंदर स्वर्ण पदक जीते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए, भारत ने rashtramandal khel दो हज़ार चौदह में कुल कितने पदक जीते थे, कुल कितने स्वर्ण पदक जीते हैं? तो कुल स्वर्ण पदक अगर बात करते हैं भारत ने जो जीते थे दो हज़ार चौदह में, तो दो हज़ार चौदह में जो टोटल यहाँ पे पदक जीते हैं वो जीते हैं स्वर्ण पदक उन्नीस। ओनली यहाँ पे गोल्ड मेडल की बात कर रहे हैं हम। अगर टोटल की बात करते हैं तो टोटल जो पदक जीते हैं यहाँ पे चौंसठ मेडल जो है इसने जीते हैं। अगर अब की बार की बात करें तो हमने डिस्कस कर ही लिया, छियासठ जीते हैं अब की बार, और दो हज़ार चौदह में जो हुआ था उसमें चौंसठ जीते थे। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पे देखिए, rashtramandal khel दो हज़ार अठारह का समापन समारोह भारत की किस ध्वजाधारक ने जो है किया? तो यहाँ पे जो ध्वजाधारक थी समापन समारोह में भारत की तरफ से वो थी M C Mary Kom. M C Mary Kom ने जो है भारत की तरफ से जो है ध्वजा मतलब कि इसमें धारण कर किया है समापन समारोह में। कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें अगर यहाँ पे बात करते हैं तो देखिए दो हज़ार बाईस में होने वाला है नेक्स्ट जो गेम होने वाला है rashtramandal khel बोले तो कॉमनवेल्थ गेम जो है नेक्स्ट वो कब होने वाला है? दो हज़ार बाईस में होने वाला है। और ये कहाँ पे होने वाला है? ये होने वाला है बर्मिंघम, जो वहाँ पे बर्मिंघम इंग्लैंड में है, बर्मिंघम जो पैलेस है इंग्लैंड में, वहाँ पे ये होने वाला है। तो दोस्तों ये थी कुछ सारी चीज़ें जो मैंने कवर करने की कोशिश की है, और कुछ चीज़ें जो यहाँ पे बची हुई है मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको शेयर करूँगा। तब तक के लिए जो है बने रहिए हमारे चैनल पे। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। कुछ भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में प्लीज़ लिखना लिखना ना भूलें, और हाँ पसंद आया तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और ऐसी अपकमिंग वीडियोज़ की नोटिफिकेशन पाने के लिए सब्सक्राइब बटन जो है नीचे आपको रेड कलर में दिख रहा है, इसे दबाकर साथ ही जो घंटी बटन है सब्सक्राइब के साइड में उसे दबाना ना भूलें, जिससे कि सारी अपकमिंग वीडियो ऐसी आपको मिल सके हमारे चैनल पे सबसे पहले। सो अभी के इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much for watching video. धन्यवाद।